साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel MNP knowledge school में। साथियों, जैसा कि आप सभी देख रहे होंगे कि कुछ दिनों से हम कुछ ज्वलंत मुद्दे, कुछ ऐसे टॉपिक्स जिसके बारे में चर्चा होनी ज़रूर चाहिए लेकिन लोगों का ध्यान कम जाता है, उसके बारे में हम वीडियो बना रहे हैं। उसी सिलसिले में आज की टॉपिक है हमारा Pension और इसकी ज़रूरत क्यों है और कहीं ना कहीं ये समस्या बनता जा रहा है, तो कैसे इस समस्या का समाधान किया जाए। तो साथियों, हमें Pension कैसे मिलेगा और क्यों हमें Pension चाहिए, इसके बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। साथियों, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो या गवर्नमेंट सेक्टर हो या कोई बिजनेस हो या खेती किसानी हो या कोई भी व्यवसाय हो, आजकल आमदनी हर जगह है। अगर आपकी आमदनी है तो आपके खर्चे भी हैं। खर्चे चाहे खाने पीने में हो, चाहे आपके घर में हो, चाहे आपके बच्चों की पढ़ाई लिखाई और शादी ब्याह में हो, खर्चे तो होंगे ही और ये खर्चे बढ़ते रहेंगे। साथियों, जैसा कि हमारे देश में ये देखा गया है कि आजकल का जो युवा है वो पैसा तो कमा रहा है, लेकिन पैसा बचाने के मामले में मैक्सिमम 90% लोग अभी भी अपने ध्यान में ये चीज़ नहीं लाते हैं, जो काफ़ी चिंता का विषय है। साथियों, आमदनी तो अच्छी है लेकिन भविष्य के लिए कोई प्लानिंग नहीं है और उसका परिणाम ये होता है, या ये मैं कहूँ कि उसका दुष्परिणाम ये होता है कि जिस समय वो अच्छा पैसा कमाकर बचा सकते हैं, अपने Pension की प्लानिंग कर सकते हैं, उस समय उनका ध्यान उस पर नहीं जाता और जब वो 50 साल या उससे ऊपर होते हैं तब वो Pension के बारे में सोचते हैं और तब अगर वो किसी भी Pension योजना में अपना पैसा लगाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट पे उनको काफ़ी कम Pension या ना के बराबर Pension मिलता है। तो साथियों, ये गलती जो भी ये वीडियो देख रहा है वो ना करे और मैं आपको इसका समाधान बताऊंगा। उससे पहले साथियों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Pension कवरेज की कमी एक बहुत बड़ी समस्या है और कहीं ना कहीं इसको एक नेशनल प्रायोरिटी, प्रमुखता से इस पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि समय के साथ जो है हिंदुस्तान की जो वृद्ध लोगों की जनसंख्या है वो ये माना गया है कि 2050 होते होते 15% जनसंख्या जो है वो 80 प्लस हो जाएगी और कहीं ना कहीं 2030 में, यानी करीब करीब 11 साल के बाद, हम चाइना को पीछे करके दुनिया के सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाले देश बन जाएंगे।
साथियों, यही नहीं, आज की डेट में सिर्फ 11% जनसंख्या यानी कि लगभग लगभग 17 से 18 करोड़ जनसंख्या के पास ही Pension का साथ है, और वो भी जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में और जो किसी गवर्नमेंट जॉब में नौकरी कर रहे हैं। साथियों, 11% यानी कि अभी भी लगभग 90% लोग ऐसे हैं जिनके पास Pension का कोई उपाय नहीं है। और आप ये सोचिए कि जब वो 50 प्लस या 60 प्लस होंगे तो उनके हर महीने की आमदनी की व्यवस्था कैसे होगी, जब वो 60 साल से ऊपर हैं और वो, और वो उस समय आराम करना चाहेंगे, अपने किसी भी नौकरी से या व्यवसाय से रिटायरमेंट लेना चाहेंगे, तो उस समय उनका खर्चा कैसे चलेगा। उसका ही समाधान करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। What to do then. जी हाँ, तो इस समय मार्केट में सबसे अच्छा जो एक अस्त्र है वो हमारे पास LIC का JEEVAN umang प्लान है। साथियों, मैंने LIC का JEEVAN umang प्लान आपको इसलिए समझाने का सोचा क्योंकि आज के डेट में फाइनेंशियल मार्केट में एकमात्र ये ऐसा प्लान है जिसमें आप कुछ-कुछ अमाउंट हर साल देकर आप एक बड़ा Pension अपने लिए गारंटी कर सकते हैं और साथ ही साथ एक अपना अच्छे फंड का निर्माण कर सकते हैं। साथियों, और ये एकमात्र ऐसा प्लान है जिसमें गारंटी है कि आपको Pension कितना मिलेगा। आइए इस प्लान के बारे में हम कुछ चीज़ें देखते हैं। साथियों, ये प्लान जो है कम से कम जो बच्चा 90 दिनों का है यानी उसको 0 इयर्स माना गया है, और अधिकतम ये 55 साल का व्यक्ति ले सकता है। न्यूनतम जो इसमें बीमा होगा वो 2 लाख का होगा और अधिकतम जो बीमा होगा उसका कोई लिमिट नहीं है। साथियों, जैसा कि हमने देखा कि इसमें 0 इयर्स का बच्चा यानी अभी बच्चा पैदा ही हुआ है, आप उसका जो है ये प्लान कर सकते हैं और 55 साल तक का व्यक्ति ये प्लान ले सकता है। यहाँ पे जो इस पॉलिसी में जो टर्म है वो टोटल आपके 4 टर्म हैं, 15 साल, 20 साल, 25 साल और 30 साल। यानी कि अगर आपकी उम्र 30 साल है और आप Pension 15 साल के बाद लेना चाहते हैं तो भी ऑप्शन आपके पास है, 20 साल के बाद लेना चाहते हैं तो भी ऑप्शन आपके पास है, 25 साल के बाद लेना चाहते हैं तब भी ऑप्शन आपके पास है, और 30 साल के बाद यानी कि जब आप 60 के होंगे तब लेना चाहते हैं वो भी ऑप्शन आपके पास है।
साथियों, इस प्लान के कुछ हम खूबियां आपको बताएंगे। देखिए, इसमें एक खूबी जो सबसे अच्छी है वो है आपका in scenario of decreasing interest rate life long guaranteed return of आठ परसेंट, यानी जितने की आप पॉलिसी लेते हैं, उदाहरण के तौर पे यहाँ पे मैंने 20 लाख की पॉलिसी आपको समझाई है, जिसमें व्यक्ति की उम्र अगर 30 साल हो और वो 20 साल का टर्म अगर ले ले तो उसको 20 लाख का 8% यानी एक लाख साठ हज़ार रुपये सालाना Pension उसको 20 साल के बाद मिलना स्टार्ट हो जाएगा, यानी गारंटीड रिटर्न ऑफ आठ percent. Ideal gift from parents और ग्रैंड पेरेंट्स। साथियों, देखा ये गया है कि कोई बिजनेसमैन है या कोई बहुत अमीर आदमी है, नौकरी में है या किसी व्यवसाय में है, उसके पास तो पैसा है, वो, वो अच्छा पैसा वो कहीं भी इन्वेस्ट कर सकता है, लेकिन जब उसका बच्चा हो जाता है या कोई दादा और नाना होते हैं, जब अपने नाती पोतों को देखते हैं तो उनको ये चिंता होती है कि इन फ्यूचर में इनके लिए वित्तीय सुरक्षा कैसे प्रदान की जाए, तो वो अपने नाती पोते या अपने बच्चे के नाम से भी ये पॉलिसी ले सकते हैं। यानी सोचिए, अगर बच्चा आज पैदा हुआ हो, जीरो इयर्स का है, और उसको उसके पिताजी ने या नाना ने या दादाजी ने 20 लाख या 50 लाख की ये पॉलिसी दे दी, तो सोचिए अगर 50 लाख की पॉलिसी दी है तो 50 लाख का आपका 8% जो है वो 4 लाख रुपए सालाना Pension होगा। सोचिए, वो आज पैदा हुआ और उसको ज़िंदगी भर की गारंटी हो गई, यानी कि वो Pension 100 साल की एज तक की गारंटी है। तो इस प्लान की फीचर आप समझ सकते हैं। उसके अलावा इस प्लान में देखिए बीमा भी है और इन केस अगर बीच में कुछ हो जाता है तो नॉमिनी को अच्छा पैसा मिल जाएगा। इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। साथियों, यहाँ पे जो मैंने प्लान लिया है वो प्लान जो है वो करीब 30 साल के व्यक्ति का है और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि 30 साल का जो व्यक्ति है वो अगर 20 लाख की पॉलिसी लेगा तो उसका एक बीमा कवर शुरू हो जाएगा। शुरुआती जो बीमा कवर है वो इक्कीस लाख दस हज़ार का है। अब आप पूछेंगे ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि ये इस प्लान के फीचर है कि 110 गुना कम से कम रिस्क कवर होगा जितने की आपने पॉलिसी ली है, और इसका जो प्रीमियम आ रहा है वो साल का एक लाख दस हज़ार रुपये आ रहा है। और ये आपको जब व्यक्ति 30 साल का है तो उसको ये ये जो है 50 साल तक देना है।
और आप देखेंगे कि जैसे ही वो पचास साल का हुआ उसको एक लाख साठ हज़ार रुपये Pension उसको आजीवन मिलना शुरू हो गया। जैसा कि हम अगले स्लाइड में देखेंगे, जब वो पचास का हुआ तो उसको एक लाख साठ हज़ार रुपये सालाना मिलना शुरू हो गया और उसको ये पूरे टाइम पे मिल रहा है। देखिए ये हम जैसे अगले अगले स्लाइड में हम आएंगे तो भी हम देखेंगे कि वही Pension जो है उसको एक साठ ये लगातार पचपन, छप्पन, संतावन, अंठावन से लेके मिलता जा रहा है। और फिर हम जब अगले स्लाइड में आएंगे तो भी हम देखेंगे कि सेम जब वो इक्यासी साल का है तो भी उसको एक लाख साठ हज़ार यानी गारंटीड Pension उसको सौ साल की एज तक मिलता गया। यानी साथियों देखिए, एक तरफ Pension की गारंटी आठ परसेंट बीस लाख का यानी एक लाख साठ हज़ार रुपये Pension आपको मिल रहा है और इसमें आज की डेट में भी आप लेंगे तो आपको आठ परसेंट ही मिलेगा हमेशा, वो कभी घटेगा नहीं जैसे आजकल बैंक रेट्स या बाकी इंटरेस्ट रेट्स घट जाते हैं। साथ ही साथ साथियों मैं ये भी बताना चाहूँगा, इसमें अगर हम पहले की स्लाइड में आए, जब व्यक्ति जो है तीस साल का था, जब वो तीस साल का था देखिए, तो जब उसने प्लान शुरू किया तो जब वो पचास का हो गया है तो उसके पास एक चालीस लाख रुपए का फंड भी तैयार है। यानी किसी कारणवश अगर वो चाहता है कि मुझे Pension की ज़रूरत नहीं है तो वो एल आई सी से आराम से चालीस लाख रुपए लेकर पॉलिसी वहीं पे बंद कर सकता है और आगे अपना उस पैसे को कहीं यूज़ कर सकता है। और जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे देखेंगे कि ये जो अमाउंट है तिरपन लाख, छप्पन लाख, यानी जितना देर में आप पॉलिसी का पैसा निकालेंगे उतना ज़्यादा। देखिए सत्तर की एज में करीब ये आपका एक करोड़ तेईस लाख तक पहुंच गया, यानी बीस साल आपने प्रीमियम दिया, एक लाख साठ हज़ार रुपये Pension की गारंटी ली, लेकिन आपका जो फंड वैल्यू है वो करोड़ों में पहुंच गया। ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है। यानी अगर आपने अस्सी साल की एज तक अगर Pension लिया और अस्सी की एज में आप ये सोचते हैं कि मुझे जो है अब पैसे की ज़रूरत नहीं है, तो आप अब मतलब Pension ज़रूरत नहीं है, तो आप एक करोड़ बत्तीस लाख रुपए लेकर आप इस पॉलिसी को बंद करा सकते हैं। साथियों यही नहीं, आप एक चीज़ में और भी देखेंगे कि इक्कीस लाख का जो बीमा है वो भी हर साल बढ़ता जा रहा है। बाईस लाख, तेईस लाख, चौबीस लाख, सत्ताईस लाख से करते करते वो देखिए चौवन की एज में आपका छप्पन लाख तक पहुंच गया है। और फिर आपने आप देखेंगे कि वो बढ़ते बढ़ते अस्सी की एज में करीब डेढ़ करोड़ के आसपास पहुंच गया है। यानी कि इन केस अगर बीच में कुछ हो जाता है तो जिस भी एज के आगे जो भी अमाउंट लिखा है, जैसे बहत्तर पे एक करोड़ अड़तीस लाख रुपए लिखा है, वो नॉमिनी को मिल जाएगा। यानी Pension की गारंटी आपके बाद आपके नॉमिनी को एक अच्छा पैसा और मिल जाएगा। और साथियों सोचिए, ऐसा आपको प्लान और कहाँ मिलेगा।
यही नहीं साथियों, इसमें आपका जो दुर्घटना बीमा है वो नॉर्मल बीमे का डबल है। यानी कि अगर आप सबसे पहले स्लाइड पे आप आएंगे, आप देखेंगे कि जो एक्सीडेंटल रिस्क कवर है वो आपका इकतालीस लाख से स्टार्ट होकर चौवन की एज में छिहत्तर लाख, और फिर अगर आप अगले स्लाइड में आएंगे तो आप देखेंगे कि अस्सी लाख से लेके करीब वो भी डेढ़ करोड़ तक आपका पहुंच जाता है। यानी कि दुर्घटना बीमा भी आपका जो नॉर्मल जो बीस लाख के बीमे में है वो डबल ही होकर आपको मिलता है। साथियों, तो मैं आप सभी लोगों से ये निवेदन करूंगा कि आप इस प्लान में ज़रूर पैसा लगाएं और अपने भविष्य को सुरक्षित बनाएं। साथियों, समरी ऑफ इस प्लान का मैं बता दूं, समरी बता दूं इस प्लान का टोटल जो है आपका जो ईयरली प्रीमियम इसमें जाएगा वो करीब, अगर आपकी उम्र तीस साल है तो साल का करीब एक लाख दस हज़ार रुपये, यानी बीस साल तक आपने एक लाख दस हज़ार रुपये दिया और आपको जीवन भर एक लाख साठ हज़ार रुपये और प्लस कम से कम एक से डेढ़ करोड़ रुपए के बीच में आप फंड बना लेंगे, जो अगर आप चाहेंगे तो आपको मिल जाएगा, नहीं तो आपके नॉमिनी को मिल जाएगा। साथियों, अगर आपको इस प्लान के बारे में कुछ और कंफ्यूजन है, कुछ और आप पूछना चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाएं और ज़रूर पूछें। और साथियों, आप अपने भविष्य के बारे में सोचिए और अपने वृद्धावस्था, ओल्डर एज के लिए आप Pension के बारे में ज़रूर अभी से निर्णय लें। साथियों, हमारे channel MNP knowledge school को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ऐसे ही ज्ञानवर्धक सुझाव आपको हम देते रहेंगे। प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Have a nice day, keep smiling.